अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आ रही है वो आप तक पहुंचाने वाले हैं। आप लोगों से गुजारिश है वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से देख लें। दोस्तों, वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। जो दोस्त वीडियो को लाइक कर देते हैं तो हम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया, जो नहीं करते उनसे गुजारिश रहेगी प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। चलिए बढ़ते हैं अपडेट तरफ, पूरी क्या अपडेट आपको बताते हैं। दोस्तों, पहली अपडेट ये है कि सऊदी अरब के अंदर काम करने वाले गैर मुल्कियों का वर्क एग्रीमेंट किया जाता है और अब जितने लोग सऊदी अरब के अंदर काम करते हैं, चाहे कोई बंदा कंपनी के साथ काम कर रहा हो या फिर कोई बंदा कफिल के साथ काम कर रहा हो, हर एक बंदे का वर्क एग्रीमेंट होगा यानी कॉन्ट्रैक्ट होगा। और साथ में ये भी कहा जाता है कि जो लोग सऊदी अरब नए वीजे पर आएंगे उनका भी कॉन्ट्रैक्ट किया जाएगा। तो आप लोगों को एक चीज़ का ख्याल रखना है कि अक्सर बहुत सारे कफील या कंपनी क्या करते हैं कि टेस्टिंग जो पीरियड है वो गवर्नमेंट की तरफ से तीन महीने का रहता है, लेकिन उसको वो बढ़ाकर छः महीना कर देते हैं, यानी टेस्टिंग पीरियड छः महीना कर देते हैं, एक सौ अस्सी दिन कर देते हैं। और एक सौ अस्सी दिन से गैर मुल्कियों को नुकसान ये होगा कि छः महीने के अंदर अंदर अगर कफ़ील को आपका काम पसंद नहीं आता है या किसी भी रीज़न से वो चाहे तो छः महीने के अंदर अंदर आपका बिना इकामा बनाए फ़न एग्जिट लगाकर आपको वापस अपने देश भेज सकता है। तो इसीलिए अगर आप लोग सऊदी अरब नए वीजे पर ख़ास तौर से आ रहे हैं तो इस चीज़ का ख्याल रखें, कॉन्ट्रैक्ट करते वक्त, एग्रीमेंट करते वक्त देख लें कि उसके अंदर टेस्टिंग पीरियड 180 दिन का है या फिर 90 दिन का है। 90 दिन का है तो ठीक है, 180 दिन का है तो आप उसको बोलें कि आप टेस्टिंग पीरियड 90 रोज़ का करें, क्योंकि 90 रोज़ का रहेगा तो आपको किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं होगी ज़्यादा, क्योंकि तीन महीने तो पता ही चलता कब गुजर जाता है। लेकिन छः महीने की बात रही तो छः महीने काफ़ी लंबे का लंबा समय रहता है और इस दौरान अगर कफ़ील को कोई कुछ लगता है या कंपनी कुछ लगता है तो वो आपका फ़न एग्जिट मारकर वापस आपको आपके देश भेज सकती है और इससे आपको नुकसान हो सकता है। इसके अलावा अगली अपडेट यह है कि सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा है कि सऊदी नागरिक और गैर मुल्कियों समेत चौदह लोगों के एक गिरोह को गिरफ्तार किया गया है जो धोखाधड़ी में शामिल था। अपडेट के मुताबिक बताया गया है कि ये लोग अवैध यानी इलीगल कंपनी, फर्जी कंपनी के नाम पर लोगों से पैसे लूट रहे थे। किस तरीके से, तो बताया गया है कि ये लोग लोगों से कांटेक्ट करके कहते थे कि आप इस कंपनी में निवेश करें यानी इन्वेस्ट करें, आपको इससे फ़ायदा मिलेगा, लाभ मिलेगा। लेकिन जब लोग अपने बैंक अकाउंट से पैसा इस कंपनी में, फर्जी कंपनी में जमा कर देते थे तो उनको वापस पैसे नहीं मिल रहे थे। इस तरीके से ये लोग लोगों के साथ फ्रॉड कर रहे थे। इन चौदह लोगों के गिरोह को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके साथ अगली अपडेट यह है कि सऊदी अरब के जाजान इलाके में एक सऊदी नागरिक ने अपनी पत्नी की हत्या कर आत्महत्या कर ली। पुलिस जांच कर रही है। सबक वेबसाइट के मुताबिक जाजान इलाके की पुलिस का कहना है कि जाजान शहर में एक शख्स ने पिस्तौल से गोली मारकर अपनी पत्नी की हत्या कर दी और फिर आत्महत्या कर ली। पुलिस का कहना है कि हत्या और आत्महत्या की घटना बच्चों के सामने हुई। संबंधित अधिकारी हत्या और आत्महत्या मामले की कानूनी कार्रवाई पूरी कर रहे हैं। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि इजराइल के द्वारा कल गाजा के अल अहली नेशनल बाप्टिस्ट हॉस्पिटल पर बिना सूचना के बम हमला किया गया, जिससे तकरीबन 500 लोगों की मौत हुई है। इसमें कई डॉक्टर, महिलाएं, नर्स और बच्चे शामिल हैं, जबकि कुछ सोर्सेस का ये भी कहना है कि 500 नहीं बल्कि हज़ारों लोग मौके पर ही शहीद हो गए थे। यानी जो अस्पताल के ऊपर बम ब्लास्ट किया गया उससे हज़ारों लोगों की मौत मौके पर ही हो गई, जबकि बड़ी संख्या में लोग जख्मी भी हुए हैं। तो आप इजराइल को लेकर क्या कहना चाहते हैं, जो अस्पताल को भी नहीं छोड़ रहा है, अस्पताल के ऊपर भी बम ब्लास्ट कर रहा है, जिससे काफ़ी लोगों की जानें जा रही हैं। दुआ करें कि अल्लाह फ़िलिस्तीनियों की मदद करे। इसके साथ अगली अपडेट यह है कि इजराइल की मांग है कि इजरायली तुरंत जितनी जल्दी हो सके तुर्की को छोड़ दें। जी हाँ तो इजराइल के द्वारा एक बयान जारी करके कहा यह गया है कि जो इजरायली लोग इस वक्त तुर्की के अंदर मौजूद हैं, जितनी जल्दी हो सके वो तुर्की को छोड़ दें। दोस्तों ये थी आज की कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आप तक पहुंचा दी गई। उम्मीद करता हूं ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाएं और जो दोस्त चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो देखने।